हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel के ऊपर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जो इग्नू से पीएचडी में एडमिशन के लिए जो NOTIFICATION निकला हुआ है उसके बारे में। और यहाँ से यदि आप पीएचडी करना चाहते हो तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हो आप, जिसके बारे में भी मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। और इस वीडियो में मैं कई महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिकों के ऊपर, कोई महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के ऊपर डिस्कस करने वाला हूँ, जो क्वेश्चन आपके दिमाग में बन रहे होंगे। तो यदि आपका सपना है पीएचडी करना, असिस्टेंट प्रोफेसर बनना या फिर नेट सेट क्वालिफाई करना, जेआरएफ क्वालिफाई करना, तो प्लीज़ एक बार अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं आपको बिल्कुल ऑलवेज इस तरीके की जानकारी प्रोवाइड करवाता रहूँगा। ठीक है, सबसे पहला यहाँ पर हम बात करते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जिनके बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि यदि हम इग्नू से पीएचडी करते हैं तो टोटल कितनी फीस लगेगी। दूसरा क्वेश्चन कि यहाँ पर सिलेक्शन किस तरीके से ले सकते हैं, हम किस तरीके से पढ़ें कि हमारा यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए। तीसरा, ये यूनिवर्सिटी दिल्ली में, तो क्या हमें यहाँ पर रेगुलर कॉलेज जा, यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा या फिर हमें कितने दिन यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा। यहाँ से पीएचडी करना कितना सही है। कुछ लोग बोलते हैं कि यार एक ओपन यूनिवर्सिटी है, इसकी जो डिग्री है वो कम वैलिड है, ज़्यादा वैलिड है, तो इसके ऊपर भी मैं यहाँ पर आपके साथ बात करने वाला हूँ। क्या यह डिग्री सभी जगह वैलिड है? तो ये कुछ क्वेश्चन है जिनके ऊपर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, आपको बिल्कुल फुल डिटेल से समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो बता दूं मैं आपको, ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। क्या है? एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जो पूरे पूरे भारत में बिल्कुल वैलिड तरीके से काम करने वाली है। अब हम बताते हैं इसके बारे में। देखो ये आपको पता होगा ऑलरेडी, बाकी मैं एक मिनट में बता देता हूँ। यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो है 23 दिसंबर 2021, 23 तारीख तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और एग्जाम आपका होगा 16 जनवरी 2022 को आपका यहाँ पर पेपर होने वाला है। कब? 16 जनवरी को। 180 मिनट का पेपर होगा, 10 बजे से 1 बजे तक आपका पेपर होने वाला है, लगातार 3 घंटे तक पेपर होगा। और इसके अलावा मैं बता दूं आपको यहाँ पर आपका जो पेपर है वो ऑनलाइन होगा। कैसे होगा? ऑनलाइन कंप्यूटर बेस आपका पेपर होगा, 3 घंटे एक सौ मिनट बीस अस-, एक सौ अस्सी मिनट तक पेपर होने वाला है। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें 50% रहेगा रिसर्च मेथडोलॉजी का और 50% रहेगा आपके सब्जेक्ट का। इसके अलावा पेपर दोनों लैंग्वेज में आएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पेपर आएगा। ये बहुत पॉजिटिव पॉइंट है उन कैंडिडेट के लिए जो हिंदी मीडियम से हैं। टोटल 400 नंबर का पेपर होगा, एक क्वेश्चन 4 नंबर का रहेगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ सिलेक्शन प्रोसीजर का। देखो आपका सब्जेक्ट ऑलमोस्ट बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग होगा, ऑलमोस्ट सब्जेक्ट सभी का बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग होता है। सबसे मेन बात आती है इस रिसर्च मेथडोलॉजी की। और ध्यान रहे यहाँ पर जो ये रिसर्च मेथडोलॉजी का जो कंटेंट है उसका योगदान है यहाँ पर 50%।
ठीक है, मतलब जितना योगदान यहाँ पर आपके सब्जेक्ट का है बिल्कुल उतना ही योगदान आपका यहाँ पर किसका है, रिसर्च मेथोडोलॉजी वाले कंटेंट का है। तो यदि आप रिसर्च मेथोडोलॉजी के जो आपके 50 क्वेश्चन आएँगे ये आप बहुत गजब तरीके से ठीक करना चाहते हो, यहाँ पर आप 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना चाहते हो, 50 में से 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना चाहते हो, तो हमने IGNOU PhD एडमिशन के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है 16 जनवरी को, उसके लिए हमने ये कंटेंट तैयार किया है। आप हमारा batch ले सकते हो जिसमें हम आपको वीडियो और पीडीएफ बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रोवाइड करवाने वाले हैं। ठीक है, किसके लिए? रिसर्च मेथोडोलॉजी के जो 50 क्वेश्चन आएँगे उसके लिए हमने batch तैयार किया है जिसमें आपको कंप्लीट सिलेबस मिलेगा, कंप्लीट सिलेबस के पीडीएफ मिलेंगे, उनके वीडियोस मिलेंगे, साथ ही साथ आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे। तो आप ये वाला कंटेंट ले सकते हो यदि आप इन 50 क्वेश्चनों में से 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना चाहते हो तो। ठीक है, यदि आप ये हमारा batch लेना चाहते हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हो मेरे व्हाट्सअप नंबर 7891350470। ध्यान रहे चार्ज ओनली तीन सौ रुपये। ठीक है, तीन सौ रुपये में आपको बहुत शानदार वाला कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाएगा। वीडियो पीडीएफ दोनों टाइप से रहेगा, साथ ही साथ यूनिट वाइज आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मिलेंगे। इसके अलावा यदि आप रिसर्च मेथोडोलॉजी के जो 50 क्वेश्चन आने वाले हैं उनके यदि आप मॉक टेस्ट लेना चाहो तो मॉक टेस्ट भी मिल जाएँगे। टोटल 10 मॉक टेस्ट है, प्रत्येक मॉक टेस्ट में हमने 50 क्वेश्चन शामिल किया है। इस तरीके से आपको टोटल 500 के 500 अति महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के टोटल 10 मॉक टेस्ट मिल जाएँगे, आप वो भी ले सकते हो। प्रत्येक क्वेश्चन का आपको फुल डिटेल से सॉल्यूशन मिलने वाला है। ठीक है, तो यदि आप कंप्लीट सिलेबस वीडियो पीडीएफ लेना चाहते हो तो उसका चार्ज तीन सौ रुपये, और यदि आप मॉक टेस्ट लेना चाहते हो तो उसका चार्ज एक सौ पचास रुपये। अभी आपके पास टाइम बचा हुआ है, यदि आप सीरियसली होकर यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए तैयारी करते हो तो प्लीज़ ज़रूर खरीदें, बहुत बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। ये चार्ज बिल्कुल नाम मात्र है, एक सौ पचास रुपये में मॉक टेस्ट और तीन सौ रुपये में कंप्लीट सिलेबस। ठीक है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हमने कोशिश की है कि आपके यहाँ पर चालीस प्लस क्वेश्चन ठीक हो, यहाँ पर आपके बहुत अच्छा स्कोर हो। ठीक है, अब हम थोड़ा आगे बात करते हैं इसके बारे में। अब हम बात करते हैं कि क्या ये जो इग्नू की जो हम यहाँ से जो पीएचडी करेंगे ये क्या वैलिड रहेगी। कुछ लोगों के दिमाग में रहता है कि ये एक ओपन यूनिवर्सिटी है और इसकी जो डिग्री है वो हर जगह काम नहीं आएगी। देखो मेरे प्यारे साथियों, ये डिग्री बिल्कुल उसी तरीके से काम करेगी जिस तरीके से आप किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी या किसी स्टेट यूनिवर्सिटी से पीएचडी करते हो, बिल्कुल उसी तरीके से काम करेगी। आपको पता हो तो इग्नू है जो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको लाइफ में कभी भी कि आपने इग्नू से पीएचडी किया है वो कहीं काम ना आए। हंड्रेड परसेंट आप चाहे किसी भी स्टेट से बिलोंग करें, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल वैलिड तरीके से ये काम करेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपकी। तो यदि आप इस मामले में संशय में हो कि इग्नू की जो डिग्री है वो हर जगह काम नहीं आएगी, तो बिल्कुल गलत हो आप। ध्यान रहे, इग्नू की बिल्कुल उसी तरीके से काम करेगी जिस तरीके से एक स्टेट यूनिवर्सिटी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी की डिग्री काम करती है, ठीक है। तो इस चीज़ को लेकर आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, बिल्कुल भी नहीं डरना है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर टोटल फीस कितनी लगेगी। तो देखो बिल्कुल नाममात्र फीस लगेगी। यहाँ पर आपकी कंप्लीट फीस बता रहा हूँ मैं, पीएचडी के ड्यूरेशन आपकी कंप्लीट फीस लगेगी यहाँ पर पच्चीस से तीस हज़ार रुपये। ये मैं मैक्सिमम बताया हूँ, बाकी बीस से पच्चीस हज़ार के आसपास फीस लगेगी, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आपकी फीस लगेगी पच्चीस से तीस हज़ार जो कंप्लीट फीस है। इसमें सारी सारी फीस इंक्लूड कर दी मैंने। अब अगला क्वेश्चन आता है कि इग्नू दिल्ली में और आप किसी अदर स्टेट से हो तो क्या आपको रेगुलर यहाँ पर आना पड़ेगा। देखो छः महीने का वर्क कोर्स होता है, ठीक है, छः महीने का कोर्स वर्क होता है और उसमें रहता है कि हमें रेगुलर जाना है। लेकिन ध्यान रहे, यदि मैं अपने दिल से बताऊं तो यहाँ पर आपको केवल मात्र दो से तीन महीने जाना पड़ेगा, आपको छः महीने नहीं जाना पड़ेगा। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, केवल आपको दो से तीन महीने यूनिवर्सिटी जाना होगा, जो भी बिल्कुल रेगुलर नहीं। बाकी फिर आपको वर्क दे दिया जाएगा, आप अपना वर्क चेक करवाने के लिए आ सकते हो। और बाकी का जो काम है ये दो तीन महीने तो आपको आना पड़ेगा, उसके बाद का जो सिलसिला है वो आपके गाइडर पर डिपेंड करेगा कि वो आपको किस तरीके से गाइड करता है, वो कब बुलाता है कब नहीं बुलाता। बाकी बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, मैक्सिमम आपको दो से तीन महीने आना है। ये भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा बता रहा हूँ, यदि आपका गाइडर बिल्कुल सही आ गए तो आपको इतने दिन भी नहीं आना पड़ेगा। तो ये थी इसके बारे में सारी सारी जानकारी जो मैंने आपको बता दी है। तो यदि आपका टारगेट है यहाँ पर सिलेक्शन लेना, तो आप हमारा ये जो सिलेक्शन का रामबाण जो batch है रिसर्च मेथडोलॉजी वाला, वो आप ज़रूर लें, जिससे कि आपका यहाँ पर बहुत गजब वाला स्कोर हो और आपको इग्नू जैसी बहुत शानदार और बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने का मौका मिले। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। इसके अलावा यदि आपके कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।